हेलो एवरीवन, अब जो हम यहाँ पर टॉपिक लेने जा रहे हैं उसका नाम है हेलो एल्केन के विरचन की विधियाँ, methods of preparation of haloalkane. और जो ये मेथड है प्रिपरेशन के निर्माण के, उसमें जो सबसे पहला मेथड है उसका नाम है फ्रॉम एल्केन, यानी एल्केन के द्वारा हम किस प्रकार से निर्माण करेंगे हेलो एल्केन का। तो हम करते क्या है कि जो मैथेन है उसकी क्रिया हम कराते हैं क्लोरीन से, सनलाइट यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में। तो इसका एक H और इसका एक Cl, ये यहाँ क्रिया करके निकालता है HCl, और बाकी शेष क्या बचा, इसका तो यहाँ पे एक H गया तो ये रह गया CH3 और यहाँ रह गया एक Cl, तो आपको मिलेगा CH3Cl, जिसे हम बोलते हैं मिथाइल क्लोराइड या हम आयुपेशियम नाम देते हैं, तो इसका नाम होता है क्लोरोमेथेन। अब जो यहाँ पे बना हुआ क्लोरोमेथेन है CH3Cl, ये वापस क्रिया करता है सनलाइट की प्रेजेंस में Cl2 से, तो यहाँ से एक H कम होकर ये बनाएगा आगे CH2Cl2, जिसे हम बोलते हैं डाइक्लोरोमेथेन। फिर ये वापस क्रिया करता है Cl2 से, तो ये बनाता है आगे CHCl3, जिसे हम कहते हैं ट्राइक्लोरोमेथेन क्लोरोफॉर्म। फिर जो ये बना हुआ क्लोरोफॉर्म है ये वापस Cl2 के साथ क्रिया करके सनलाइट की प्रेजेंस में लास्ट में देता है CCl4 carbon tetrachloride. और इस प्रकार से इस विधि में, इस मेथड में हमें monohaloalkane, dihaloalkane, trihaloalkane और टेट्राहेलो एल्केन, इन चारों का हमें मिश्रण प्राप्त होता है। अतः यह विधि प्योर हेलो एल्केन के निर्माण के लिए उपयुक्त विधि नहीं है, सही विधि नहीं है। अर्थात इस विधि के द्वारा हम प्योर हेलो एल्केन या शुद्ध हेलो एल्केन को प्राप्त नहीं कर सकते। क्योंकि इस अभिक्रिया में हमें मोनोहेलो व्युत्पन्न, डाई हेलो व्युत्पन्न, ट्राई हेलो व्युत्पन्न व टेट्रा हेलो व्युत्पन्न का मिश्रण प्राप्त होता है। लेकिन यह विधि औद्योगिक रूप से महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि वह औद्योगिक दृष्टि से इनको हमें पृथक करने की आवश्यकता नहीं पड़ती।
अगर इनका हमें सेपरेशन करना भी होता है तो हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, प्रभाजी आसवन के द्वारा हम इनको सेपरेट या पृथक कर लेते हैं। इस प्रकार से हम एल्केन के द्वारा निर्माण करते हैं हेलो एल्केन का। ये होगी आपके पहली विधि। इसके बाद जो सेकंड मेथड हम ले रहे हैं वो है अपना second method addition of HX on alkene, यानी हाइड्रोजन हैलाइड का एल्कीन पर योग द्वारा या एल्कीन पर HX के योग द्वारा। जैसे कि आप जानते हैं जो एल्कीन है दो प्रकार की होती हैं। एक तो देखो मैंने एग्जाम्पल लिया CH2 double bond CH2, ये जो एल्कीन है इसका नाम है एथीन। इस एल्कीन में आप देखेंगे द्विबंध के सापेक्ष इसके रेस्पेक्ट में दोनों भाग इक्वल हैं, समान हैं, तो ऐसी एल्कीन जो होती है उसको हम कहते हैं सममित एल्कीन या हम कहते हैं सिमेट्रिक एल्कीन। दूसरे प्रकार की जो एल्कीन है उसका मैंने देखो यहाँ पर एग्जाम्पल ले लिया CH3 CH double bond CH2, और ये जो एल्कीन है इसका नाम है प्रोपीन। और जो ये प्रोपीन है इसमें आप देख रहे हैं कि द्विबंध के सापेक्ष, इसके सापेक्ष अब दोनों जो भाग हैं वो समान नहीं हैं, और ऐसी एल्कीन जो होती है उसको हम असममित असिमेट्रिक एल्कीन कहते हैं। मान लिया यहाँ पर हमने एग्जाम्पल के रूप में ये लिया है RCH double bond CH2, यहाँ पर मैंने कोई एल्कीन यहाँ पर ले ली और इस एल्कीन पर मैंने यहाँ लिखा HX hydrogen halide. इसका अगर आप योग कराएंगे तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे यह योग की क्रिया मार्कोनिकॉफ के नियम के अनुसार होगी, अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ्स रूल होगी। अब मार्कोनिकॉफ नियम होता क्या है, मार्कोनिकॉफ रूल है क्या, तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि जब किसी असिमेट्रिक एल्कीन पर पोलर मॉलिक्यूल, यहाँ पे आपको पता है कि H और X में इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है, X, X पर आ जाएगा आंशिक ऋणावेश और H पर आ जाएगा आंशिक धनावेश। तो ये जो HX अणु है मॉलिक्यूल, इसमें दो ध्रुव बन गए, तो यह एक पोलर मॉलिक्यूल है। तो जब किसी असिमेट्रिक एल्कीन पर किसी पोलर मॉलिक्यूल का आप एडिशन कराएंगे तो पोलर मॉलिक्यूल का जो नेगेटिव पार्ट है, नेगेटिव पार्ट कौन है यहाँ पर, X, ये असममित एल्कीन के उस कार्बन पर जाएगा जिस पर उपस्थित हाइड्रोजन की संख्या कम हो। अब आप जानते हैं इस कार्बन पर एक H है, इस कार्बन पर दो H है, तो कम H कहाँ पर है, इस वाले कार्बन पर। तो जिस कार्बन के पास H कम होंगे उसके पास जाके जुड़ेगा ऋणायन भाग नेगेटिव पार्ट, और ये फिर जाएगा इस वाले कार्बन के पास। जब आप जोड़ेंगे तो ये यहाँ पे हो जाएगा सिंगल बॉन्ड यहाँ पर, और क्या मिलेगा आपको यहाँ पर, ये हो जाएगा R, ये हो गया CH, यहाँ जुड़ गया X, ये हो जाएगा सिंगल बॉन्ड, ये यहाँ पर CH2 है, एक H और आ गया तो ये यहाँ पे हो जाएगा CH3, और जो कंपाउंड आपको यहाँ मिलेगा ये कहलाएगा हेलो एल्केन कहलाएगा। ये जो रिएक्शन मैंने यहाँ पर लिखी है, इस रिएक्शन में जो R है, R indicate for, R क्या है, R होता है यहाँ पर एल्किल ग्रुप, एल्किल समूह है। कौन कौन से होते हैं, जैसे लिया आपने CH3 methyl, C2H5 ethyl etcetera, ये सभी के सभी क्या हैं, एल्किल समूह हैं। और यहाँ जो X लगा हुआ है, X क्या है, X यहाँ पर होता है हेलोजन एटम, हेलोजन परमाणु। ये कौन कौन से होते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। ये आप यहाँ पर लोगे तो यहाँ पर लोगे आप HCl या HBr या लोगे आप HI। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये क्रिया जो होगी वो क्रिया होगी यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड है वो आप ध्यान रखेंगे, अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉव्स रूल होगी। तो यहाँ पर मैंने बताया कि ये जो रिएक्शन है वो मार्कोनिकॉव रूल के अकॉर्डिंग होगी। और मार्कोनिकॉव नियम होता क्या है कि जब किसी असिमेट्रिक एल्कीन, असममित एल्कीन पर किसी पोलर मॉलिक्यूल का एडिशन कराएंगे तो पोलर मॉलिक्यूल का जो नेगेटिव पार्ट है असिमेट्रिक एल्कीन के उस कार्बन पर जाएगा जिस पर उपस्थित हाइड्रोजन की संख्या कम हो। इसी को हम मार्कोनिकॉव रूल कहते हैं। अब यहाँ पर मार्कोनिकॉव जो रूल है उसका हम एग्जाम्पल लेंगे, addition of HBr on propene. अब हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है जो बताया था मैंने अभी आपको, addition of HBr on propene. तो प्रोपीन आपको ध्यान है डबल के रेस्पेक्ट में दोनों पार्ट्स इक्वल नहीं है, दोनों भाग समान नहीं है इसके रेस्पेक्ट में, तो यह एक असममित एल्कीन है। इस पर कराया आपने HBr का योग, और आप जानते हैं HBr में Br electronegative है, आंशिक ऋणावेश आ जाएगा, आंशिक धनावेश, तो क्योंकि दो ध्रुव हो गए तो ये क्या, यह एक ध्रुवीय अणु है। तो अब ये क्रिया जो होगी, ये क्रिया यहाँ पर होगी मार्कोनिकॉव रूल के अकॉर्डिंग। और मार्कोनिकॉव के नियम के अनुसार जब किसी असममित एल्कीन पर पोलर मॉलिक्यूल का एडिशन कराएंगे तो उसका नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पर जाएगा जिस पर उपस्थित H की संख्या क्या होगी, कम होगी, हाइड्रोजन कम होगी। तो यहाँ पर जुड़ेगा कौन, Br, और यहाँ जुड़ेगा कौन आकर, H। और जो कंपाउंड आपको यहाँ मिलेगा वो हो जाएगा 2 ब्रोमो प्रोपेन, जो एक हेलो एल्केन है। और यहाँ पर जो एडिशन हो रहा है वो हो रहा है according to Markovnikov rule, Markovnikov नियम के अनुसार। लेकिन जो अभी मैंने आपको रिएक्शन बताई है, अगर ये कराओगे आप पेरोक्साइड की प्रेजेंस में, पेरोक्साइड की उपस्थिति में, तो ये जो रिएक्शन होगी वो मार्कोनिकोव नियम के एकदम विपरीत होगी, जस्ट अपोजिट होगी, जिसको हम एंटी मार्कोनिकोव रूल या उसको हम पेरोक्साइड इफेक्ट कहेंगे। लेकिन ये होगी कब, जब ये क्रिया कराओगे आप पेरोक्साइड की उपस्थिति में। अब हम यहाँ पर इसका एक एग्जाम्पल ले रहे हैं। यहाँ मैंने कोई एल्कीन ली है RCH11CH2। इस एल्कीन पर आप योग करवा रहे हैं HBr का एडिशन। H plus Br माने क्योंकि ये मॉलिक्यूल कैसा है, अणु ध्रुवीय है, लेकिन एरो के ऊपर लिखा हुआ है पेरोक्साइड, यानी ये क्रिया जो होगी वो पेरोक्साइड की उपस्थिति में हो रही है। और जहाँ पर ये कंडीशन आपको मिल जाए, पेरोक्साइड लिखा हुआ मिल जाए, समझ जाना वहाँ पर जो योग की क्रिया होगी, एडिशन की जो क्रिया होगी, वो मार्कोनिकोव नियम के एकदम विपरीत होगी। यानी नेगेटिव पार्ट अब वहाँ पर जाएगा, उस कार्बन पर जाएगा जिस पर उपस्थित हाइड्रोजन की संख्या अधिक हो, और ये H वहाँ जाएगा जहाँ पे H की संख्या क्या हो, कम हो। यानी योग जो होगा वो मार्कोनिकोव नियम के एकदम विपरीत होगा, जिसको हम एंटी मार्कोनिकोव रूल या पेरोक्साइड इफेक्ट कहेंगे। तो जब Br जाएगा यहाँ पर और ये आ जाएगा यहाँ पर, तो इसको आप H जोड़ दिया आपने यहाँ पर, Br आ गया यहाँ पर, नंबरिंग आप यहाँ से करेंगे 1 2, R लगा हुआ है, R identify नहीं है कि कौन सा ग्रुप लगा हुआ है, तो उसको हम नाम देंगे 1 ब्रोमो एल्केन। अगर इसका आप एग्जाम्पल लें तो मान लिया हम करा रहे हैं यहाँ पर HBr का योग करवाएंगे प्रोपीन पर पेरोक्साइड की उपस्थिति में। एग्जाम्पल के रूप में हमने यहाँ पर प्रोपीन ली है CH3CH11CH2, और जो प्रोपीन है ये कैसी एल्कीन है, यह एक असिमेट्रिक एल्कीन है, असममित एल्कीन है। इस पर आप योग करवाएंगे HBr का पेरोक्साइड की उपस्थिति में, H plus Br minus peroxide है, तो जो योग की क्रिया होगी वो मार्कोनिकोव नियम के एकदम विपरीत होगी। यानी जो नेगेटिव पार्ट है वो वहाँ पर जाएगा जहाँ पे H की संख्या क्या होगी, ज़्यादा, तो ये H आ जाएगा यहाँ पर, तो नेगेटिव पार्ट जब जुड़ेगा यहाँ पर तो ये देगा लॉन्ग चेन सीधी, नंबरिंग आप वहां से करोगे जहां से हेलोजन वाले कार्बन को भी कम से कम अंक मिले। तो ये हो गया 1, ये 2, ये 3, तो इसका नाम हो जाएगा 1 ब्रोमो प्रोपेन, जो एक हेलो एल्केन है। और यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात आप ध्यान रखेंगे कि जो हाइड्रोजन हैलाइड हैं उनका एल्कीन पर जो योग की क्रिया होती है वह एक इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। धन्यवाद।